एलो स्टुडेंट्स क्लास को एस्टुडेंट्स आज मैं आपको एक्ससाइज की एक्समीं करूँगी ठीक है तो एक्ससाइज को शुरू करते हैं सबसे पहले कोशन नमर फरस्ट पे चलते हैं उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा अपनी बुट का पेज लंबर 20 ओपन क अगरेगे कोंग के सबसे में निटरों फरस्टायं और ऑपstillके सबसें आपको क्या करना है और यो बड़ा होता हैसके तरफे आपको क्या करना होते हैं ऑपन करना होता है तो आपको क्या करना यह बुक में भी फिल कर सकते हैं और इसके मैंने सभी जो आपकी एक्सेसाइज है इसके हरी कोशन से एक पाट आपको पेज़ पर कर बना के जो सैंड की है आप महां से अपनी मैच की फियर कॉपी में लिख लेनी चीक है तो शुरू करते हैं यह आप और इस तरफ लिखा है 35,900 आप डारेक्ट देख के बता सकते हैं जो नहीं बता सकते हैं अब वो देखेंगे लियांसे सबसे पहला आपको क्या करना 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 होता है कि कौन सी डिजिट में कितने नंबर है तो जब आप इस डिजिट को काउंट करोगे तो टोटल कितने नं और इस डिजिट देखि है कि दोनों तरफ कितनी कितनी है अब हम क्या करेंगे इसके बास सेकुंस्टा mi series सेकीड स्टा में क्या करेंगे सबसे का पर्स्ट आप लिए तो रिप साइड उससा करना है की है कोन सा नंबर लिए तो दोनों तरफ ही 33 आए है यहां से भी नहीं पत है और है एट है तो यह ट chi restaurate थीज्ट वाकिके पार्टा पिस ट्रेंट्स इसके इसी तरह अर्वाए आप से टीक है अब चलते है प्री तो त्रे Untie की कोशन चैने पहचान करनी है तो सबसे पहले काउंट कर ले कि यह बार करें पार्मिय कोशन Crown करने के बाद अगर तब भी नहीं पता चल रहा है यहां पर दोनों डिजिट का जो फर्स नंबर है इधर 5 है इधर 3 है तो पूर्म सा छोटा है आपका है आपकर 35003 ठीक है आप चलते हैं कोशन नमबर 3 पर कोशन नमबर 3 में क्या लिखा है देख लिजिए आपर इसमें लिखा है मैं इसको ल courtroom आपको क्या करना है तो इसमें भी यही चीज अपलाई करनीतUS सबसे पहले अप्아 क्या लेंिए सभी इसमें कितने हैं फाई इसमें कितने मैं ओर इसमें आपके शिक्स तो अभाइ आपको कि funder एंड आपको मिद्गहिए अब हम सबसे लेकिन इसमें ला जो यह वाला नम्मर है है इसमें तीनों में 007 तो इसलिए ये थर नम्मर पर यह और यह गई झार है वह उस्तर नम्मर जाए गा क्योंकि सब्सक्राइब आइप दिसब्सक्राइब में इस तरह से घटता कर आएगा तो सेंडी कोशन में पहचान करनी है इसमें भी आपको यही पैटर्न अप्लाई करना है यहां पर देख सकते हैं मैंने हर एक पार्ट कराया थर्ड फोर्ट से तो यह आप सकर लेंगे हैं से इसको फियर कर लेंगे अब प्रश्चन नमर 5 क्या करना है फिलिंदा ब्लैंग्स निए खाली सां को भड सब्सक्राइब करें अगर आपको समझना है तो मैंने आपको बताया था कि यहां पर यहां पर यहां पर हो जाएगी यहां पर 10,000 सबसे चोटी हो जाएगी पांच अंगों की ऐसे कर लेते हैं हमेशा ध्यान अबना लिखते हैं पहले फिर 1,2,3,4,5 तो क्या होगे आपका जादा लिखी गई 1,2,3,4,5 तो यह होगे आपका 10,000 ठीक है अब हम क्या करेंगे इसने बोला इसका प्रेडिजिजर तो बताना है तो क्या होगा है आपका माइनस की वन हो जाएगा लास्ट जो आपका वन्स वाला प्लेस होता है वन्स टेंस हंडर्ड थाउजन टेंट 10, तो यहां पर क्या हो जाएगा यह जो वन्स वाला पार्ट होता है मैसे इसका माइनस हो जाएगा वन तो जीरो मैसे तो वन नहीं जाएगा क्या करेंगे यह जीरो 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 तो यह सारे सारे इसके पास गई आपके लेंगे तो यह आपका क्या हो गया यह वाला नंबर देखेंगे, देखें यहां पर, माइनस 1 करना है, ठीक है, हम कैसे करेंगे, माइनस 1, यह जब 0 है, तो यह यहां से शुरू होगा, क्योंकि इसको carry देगा, तो यह तो 0 हो गया, ठीक है, यह हो गया 10, 10 ने इसको एक दे दिया, तो यह भी 10 हो गया, बट यह 9 बचा, अब इसने इसको एक दे दिया, तो यह तो 10 हो गया, बट यह 9 बच गया, क्योंकि इसने इसको एक दे दिया, तो 9 में से वन गया, कितना बच आपका, 8, और यह कितना हो गया, आपका, यहां हो गया 10, तो 10 में से वन गया, कितना हो गया 9, फिर यह भी 9, और यह भी 9, और यह भी 9, ठीक किस तरह से आपका अंसर हो जाएगा बाखी के पार्ट भी आपका ऐसे ही कंडिश्टेंस ओके ध्यान रखना है सबसे पहले पांच अंकों की छोटी संख्या लिखनी है संख्या को लिखने के बाद प्रीडीजर निकाल रहे हो तो माइनस करना है और सेक्सिजर निकाल दिये त आपके एक्सरसाइज प्रीवेस में नहीं है क्योंकि यह अब आएगा 6 और 7 ठीक है इसलिए यह मैंने क्लास थर्ड में सिखाया था अगर आपको सीखना है तो उसकी वीडियो भी आप देख सकते हैं ठीक है तो यह आब आब मैं आपको बताऊ हूँ है इसमें ही आपका चा कोशन है आपका कोशन नमर 6 और 7 ने अब बताऊंगी आपको चीक है तो चलिए अब कोशन नमर 6 पे चलते हैं इसमें लिखा है राइट दे सेक्सीजर ओफ ता फॉलोइंग नमर्स इसमें लिखा है ए जो कोशन है अगर सेक्सीजर निकालने तो क्या करतेंगे प्लस वन करे हम अपनी बुको ओपन करेंगे जीन में यॡिया टुम्र करेंगे तो आध कीन स्चिर सेक्सीजर दाएट को राइगा तो बीखानी करीगा थे यह जैसे मैंने आपको बताया था इसमें लिखा है write any six digits number, reverse the digit to get another number, find which of the two numbers is greater आपको क्या करना है, छे अंको की एक संख्या लिखनी है, फिर इसको reverse करना है और आपको यह बताने है, दोनों में से कौन से संख्या बढ़ी है तो आप कोई भी संख्या ले सकते हैं, मैंने तो 123456 लिए है, आप इसके अदर कोई भी ले लो, 10, 11, 12, 13, 14, कुछ भी ले लो, आपकी मर्ची है, ठीक है तो मैंने इससे किया है, question आप देखें यह आपर सबसे पहले मेरे छे अंगों की संख्या कौन से लिया, 123456 लिया, इसको reverse कर दिया, reverse नंबर होगी हमारा 654321 greatest नंबर कौन से हैं मैं से, दोनों मैं से 654321, ठीक है इस तरह से आपको ए question complete करना है, अब आज है question number 9 पर question number 9 में आपको क्या करना है, six candidates contested and election and go to the following numbers of words 6 लोगों ने क्या क्या है, election के लिए apply किया है वहाँ पर, तो उसमें जो 6 लोग है, उन्हें जो vote मिलिया, वो किस तरह से मिलिया, candidate को A को इतनी vote मिलिया, B को इतनी मिलिया, C को इतनी, D को इतनी, E को इतनी और F को इतनी, चीक है, अब नीचे A, B, C, 3 questions पूछें, उनको जवाब देना है, मैं आपको एक समझाती हूँ, बाकि क्या आप खुद करना, इसमें लिखा है, which candidates go to the maximum vote, maximum का मतलब हो गए, ज्यादा से ज्यादा vote मिलिया, तो ज्यादा vote किसको मिली है, F वाले को मिली है, चीक है, तो इसके बाद आपको फिरी सी तरह से, who got the minimum, minimum मतलब कम, चीक है, इस तरह से आपको एक question करने है, अब 10 वाला में आपको करा रही हूँ, बाकि के part आप self करेंगे, चीक है, इसमें निखा है, आपको क्या करना है, चार अंको की smallest यादि चोटी संख्या बनानी है, तो चोटी संख्या बनाने के लिए, क्या करेंगे, अब आपको बताया था, कि 0 थर्ड क्लास में भी यह चीज आपको समझाई होंगी, मैंने कि जो 0 होता है, उसको जब smallest बनाते हैं, ग्रेटेस्ट में तो हमेशे 0 सबसे लास्ट में जाती है, बट जब हम smallest नंबर बनाते हैं, तो इसमें 0 हमारा सबसे second place पर जाता है, क्यों जाता है, मैं इसको reason बताती हूँ, अगर मैं 0 को starting में लिख देती हूँ, तो आप इसको क्या पढ़ेंगे, आप इसको पढ़ेंगे 478, तो 478 को अगर मैं पढ़ेंगे, तो मैंने कितने number को include किया, इसमें only 3 number को include किया, 0 को तो मैंने include ही नहीं किया, तो जब 0 क्या है, हमारे include नहीं हो रहा है, तो यह 4 अंगों को कैसे हो गए हमारी 4 अंगों की संक्या, तो बनीनी हमें कितनी बनानी है, 4 digit number की बनानी है, तो 4 को अगर हमें, इसको भी 0 को include करना है, तो मुझे 4 पहले लिखने पढ़ेगा, और 0 बाद में बाकिका number as it is रहता है, ठीक है, बस यह जो number होता न, यह पहले आजाता है, 0 इसके place पर चले रहता है, अब यह count क्या करेंगे हैं, इसको क्या पढ़ेंगे, अब पढ़ेंग आपको write the smallest number 5 digit using inka, इसमें आपको 5 अंगों की क्या बनानी है, छोटी संख्या बनानी है, 12 जो है, write the greatest 6 digit number using digit, इस, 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 जो यह digit दिए हैं, आपको 450619, इन digit को आपको बड़ा number बना रहें, तो बड़ा number के लिए क्या आजाएगा, पहले आपका 965410 आज इतनी, minimum sale इतनी है, तो 1000 per shop, इसका आपका estimate करना है, दोनों digit को और फिर क्या करना है, इसको question को solve करना है, छीक है, फिर इसमें है आपका estimate the population of your city and write in words, इसको आप self करेंगे, क्यों करेंगे, क्योंकि यह आपको population अपनी city के लिखना है, छीक है, अपनी city के जो भी आपकी population है, और को words में भी लिख लेना, ओकी, I hope कि strengths, आपको exercise समझ आई हो, क्योंकि आपकी exercise जो है, question number 15 पर ही last खतम होती है, okay friends, अगर आपको exercise नहीं समझ में आई हो, तो दोबार ऐसा देखे, अगर फिर भी ना समझ में है, कोई problem आती हो, तो आप school में भी आपके पूछ सकते हैं, अपने parents के साथ में आपके, छीक है, okay friends, thank you and have a nice day.